सिक्सटी सेकेंड में जानेंगे हम ड्रा करके स्क्रीनशॉट कैसे लेते हैं। तो ड्रा स्क्रीनशॉट के लिए आपको कीबोर्ड से विंडो शिफ्ट एस प्रेस करना है, टॉप में ऑप्शंस आ जाएँगे। सेकंड ऑप्शन को चूज़ करना है यहाँ पे। तो सेकंड ऑप्शन को चूज़ करने के बाद आपको ड्रा करना है। जिस डिज़ाइन से आप ड्रा करोगे उस डिज़ाइन से आपका स्क्रीनशॉट आ जाएगा। तो यहाँ पे इस डिज़ाइन से ड्रा किया हुआ है और आपका स्क्रीनशॉट आ गया। फिर आपको कोई भी टेक्स्ट ऐप खोलनी है, जैसे मैंने यहाँ पे वर्ड एम एस वर्ड खोला है। तो एम एस वर्ड खोलने के बाद यहाँ पे आपको पेस्ट करना है। राइट क्लिक करके कंट्रोल we या राइट क्लिक करके पेस्ट करो तो यहाँ पे आपका स्क्रीनशॉट जिस डिज़ाइन में आपने लिया होगा उस डिज़ाइन में आएगा। वीडियो अच्छी लगे लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करना और मेरे यूट्यूब चैनल को भी सब्सक्राइब करो, लिंक बायो में दी गई है।